हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का बायो स्टडीज यूट्यूब चैनल के ऊपर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आगे आने वाले तीन महीने में आप कैसे पढ़कर अच्छा स्कोर कर सकते हो। अभी आपको लग रहा होगा कि अभी सिर्फ तीन महीने बचे, हम class 12th में थे, हमने शुरुआत किया था कि अभी बहुत सारा समय है, हम पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे ऐसा कर रहे थे, और अभी देखो सारा समय निकल गया, अब सिर्फ तीन महीने है और तीन महीने में इतना सारा subject physics, chemistry, math, biology, क्या करे क्या नहीं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव चीजें बताने वाला हूं जिसको आपको फॉलो करना है ज्यादा से ज्यादा मार्क्स लेने के लिए। I hope ये वीडियो हंड्रेड परसेंट आपको हेल्प करने वाला है। इस वीडियो का एक एक जो मिनट है आपके लिए इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट वीडियो रखूंगा और डिटेल में सारी चीजें आपको बताऊंगा। कंफ्यूज मत होइए, देखो कंफ्यूज मत होइए कि क्या करूं क्या नहीं करूं, है ना। यस, आज ये वीडियो देखने के बाद आपको एक क्लैरिटी आ जाएगी कि क्या करना है और कितना करेंगे तो कितना मार्क्स आएगा, वो सारी चीजें एक इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। देखो, अब्राहम लिंकन नाम के बहुत फेमस व्यक्ति है, ठीक है। उनको बोला गया कि अगर आपको 10 मिनट दिए जाए किसी पेड़ को काटने के लिए तो आप क्या करेंगे? अगर हमारे जगह पे कोई होता इंसान तो हम बोलेंगे, मैं जैसे ही वो 10 मिनट बोलेगा, अभी आपके पास 10 मिनट है और आपका टाइम स्टार्ट होता है अब से, मैं जैसे हम वैसे ही क्या करेंगे, वो पेड़ को काटना शुरू कर देंगे। लेकिन जॉन, अपना जो अब्राहम लिंकन जी है, उन्होंने क्या बोला पता है कि 10 मिनट अगर दिए तो 9 मिनट में अपनी कुल्हाड़ी की धार तेज करूंगा और लास्ट के 1 मिनट में एक घाव से ही पूरा पेड़ गिरा दूंगा। तो ये चीज होती है, आपको एग्जाम के अंदर अच्छा स्कोर करने के लिए अब मेहनत करनी है, अब अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है ताकि आने वाले समय में अच्छा स्कोर करके एग्जाम को पास कर सको, ठीक है। नहीं तो फेल भी आप हो सकते हो, पढ़ाई नहीं किया तो फेल तो होना ही होना है, ठीक है। ये चीज आप समझ लीजिए अच्छे तरीके से। तो चलिए, आपके लिए मैं सारी चीजें बना के यहाँ पे रेडी हूँ, तैयार हूँ। अगर आप तैयार हो तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताना कि सर मैं आज से तैयार हूँ, आप जो बोलेंगे मैं फॉलो करूंगा। प्लीज कमेंट करिए और आपके एग्जाम के लास्ट के दिन तक मैं आपके साथ हूँ, ठीक है। चलो, लास्ट थ्री मंथ्स सब्जेक्ट कितने अपने पास, चलिए आ जाओ। सब्जेक्ट है अपने पास छह, छह सब्जेक्ट है, ठीक है। मंथ कितने हैं, तीन, तीन महीने हैं, मतलब नाइन्टी डेज, ठीक है। सो नब्बे दिन के अंदर अपने को छह सब्जेक्ट करने हैं, ये चीज याद रखिए। तो मतलब अगर एक सब्जेक्ट की बात करें कि एक सब्जेक्ट को हमको कितना समय मिल रहा है, एक सब्जेक्ट पढ़ने को तो कितना समय मिल रहा है, पंद्रह दिन। पंद्रह दिन में क्या होगा, क्या होगा पंद्रह दिन में? कुछ भी नहीं होगा। देखो कैसा है, दो माइंडसेट होता है। अगर आप सोचेंगे पंद्रह दिन में कुछ भी नहीं होगा तो आप ये भी सोच सकते हैं कि पंद्रह दिन में बहुत कुछ हो सकता है। अगर आप ये सोचते हो कि मेरा अब तक पूरा जीरो पढ़ाई है, लेकिन जब आपको पूछेंगे, मैं, मैं आपको बोलूंगा सर्कुलर मोशन क्या है, आप आंसर कर सकते हो सर्कुलर मोशन। मैंने आपको बोला रिप्रोडक्शन क्या है, आप आंसर कर सकते हो। मैंने बोला आपको पोलन ग्रेन्स क्या है, आप आंसर कर सकते हो। मतलब थोड़ा बहुत नॉलेज आपको है, ऐसा मत समझिए कि मुझे कुछ भी नहीं आता। क्लियर? यस। तो छह सब्जेक्ट है, तीन महीने हैं। देखो सबसे पहले आपको इंग्लिश और मराठी को टारगेट करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, ठीक है। मराठी और इंग्लिश, क्योंकि कैसा है आपको class 12 में ये सब्जेक्ट भी है और पीसीएमबी भी है। तो पहले हम इंग्लिश मराठी की बात करते हैं।
देखो, अगर आपको class 12 में अच्छा परसेंटेज लाना है तो इंग्लिश मराठी का स्कोर बहुत जरूरी है, क्योंकि उससे ही आपका परसेंटेज कैलकुलेट होता है। समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, तो इंग्लिश और मराठी का क्या होता है कि हम पीसीएमबी में इतना व्यस्त हो जाते हैं कि हम इंग्लिश और मराठी की तरफ ध्यान ही नहीं देते। तो इधर आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। इधर आपको करना है सबसे पहला रीडिंग, ठीक है, यस। तो ये सब्जेक्ट को आपको रीड कर लेना है, उसका जो बुक्स है उसको आपको रीडिंग कर लेना है। क्यों? क्योंकि देखो हम जब सोचते हैं ये पेपर देने जाते हैं तो ये आपका थियरी का पेपर होता है, तो उस ऊपर पैराग्राफ्स होते हैं और आंसर लिखना पड़ता है, जैसे क्लास टेंथ में आपका हुआ था। तो जब आप आंसर लिखने जाते हो ना तो पैराग्राफ पढ़ने के लिए समय ज्यादा जाता है। सबसे पहला आपका इंग्लिश का पेपर होगा और गारंटी के साथ बोल रहा हूं, अगर आपने आज इसको रीड नहीं किया बुक्स को, तो एग्जाम के टाइम पे पहला ही इंग्लिश का पेपर होगा और इंग्लिश के पेपर में आपको टाइम नहीं यहाँ पे इस्तेमाल करते आएगा, मतलब आपका आधा पेपर रह जाएगा और टाइम हो जाएगा। आपको ऐसा लग, लगेगा कि मुझे बहुत कुछ आता था, मैं बहुत कुछ लिख सकता था, लेकिन टाइम ही नहीं मिला। ये प्रॉब्लम आपको सौ टक्का फेस आप करोगे अगर आप मेरी चीजों के ऊपर ध्यान नहीं दिया तो आपने, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ वो देखो हंड्रेड परसेंट ये प्रॉब्लम आपको आएगा, क्योंकि क्या इंग्लिश का हम रीडिंग नहीं करते हैं, जिससे क्या होता है कि जो पैराग्राफ हम देखते हैं वो हमारे लिए नया है, उसको बार बार पढ़ते हैं, तब जाके मीनिंग समझ में आता है, तब जाके आंसर कर पाते हैं, ठीक है। यस, तो सबसे पहले आपको रीडिंग ये दो सब्जेक्ट के ऊपर आपको अच्छे से अच्छा रीडिंग कर लेना है। बार बार आप दो तीन बार उस किताब को पढ़ो ताकि पहले से ही वो स्टोरी या फिर वो पैराग्राफ के बारे में आपको ऑलरेडी पता हो थोड़ा बहुत, ठीक है। दूसरी चीज, दूसरी चीज आपको करना है ग्रामर पे फोकस, ठीक है। यस, ग्रामर एक अच्छा मार्क्स देता है यहाँ पे, तो मराठी ग्रामर और इंग्लिश ग्रामर दोनों की ग्रामर कर लीजिए। और तीसरी जो चीज है वो है राइटिंग स्किल। बस ये चीजों के अगर आपने ऊपर फोकस किया तो अच्छा तरीके से आपको यहाँ पे मार्क्स आ जाएंगे। आप बोलेंगे सर मार्क्स कितने आ जाएंगे, ऐसा अगर देखा, अगर आप एवरेज स्टूडेंट्स हो, थोड़े बहुत होशियार अगर आप स्टूडेंट्स हो, तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको हंड्रेड में से नियर अबाउट सेवेंटी टू एटी मार्क्स आपको आ सकते हैं अगर आप अच्छे से इन सब्जेक्ट के ऊपर ध्यान दोगे तो। क्लियर? ये हो गया आपका इंग्लिश और मराठी के बारे में क्लियर बता रहे हो, ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टेंथ में आपने ऑलरेडी इस एग्जाम को दिया है, इन फॉर्मेट में एग्जाम को दिया है मराठी इंग्लिश के, ठीक है। आपके लिए नए हैं कौन से पता है, बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। और आपने जब टेंथ में आप थे तो ये सब आपको कंबाइन था साइंस के फॉर्म में, साइंस सब्जेक्ट था ना आपको, यस। तो देखो बायोलॉजी में क्या करना है आपको, फिजिक्स में आपको क्या करना है, केमिस्ट्री में आपको क्या करना है और मैथमेटिक्स में आपको क्या करना है, डिटेल्ड में हर एक चीज के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, है ना। देखो सबसे पहला पीवाईक्यू पेपर्स आपको डाउनलोड कर लेने हैं। आपके पास पीवाईक्यू पेपर्स है या फिर नहीं, नहीं है तो उसको जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लो, उसके जेरोक्स निकाल लो। क्या करना है आपको, उसका जेरोक्स निकालना है। आप बोलेंगे सर क्यों जेरोक्स निकालना है? देखो जब पीवाईक्यू पेपर आपके सामने होता है ना तो आपको वो पेपर से ये समझ में आता है कि सवाल कैसे बनते हैं, एग्जामिनर किस टाइप के सवाल पूछा जा पूछ रहा है, लास्ट थ्री ईयर का आप पैटर्न देखो कैसे सवाल बन रहे हैं, न्यूमेरिकल के ऊपर कितने सवाल आ रहे हैं, न्यूमेरिकल कौन से कंसेप्ट के ऊपर है, तो ईच एंड एवरी पॉइंट को आपको एनालाइज करना पड़ेगा, ठीक है। यस, क्योंकि अब हमारे पास वो समय नहीं कि सारी चीजें डिटेल में हम पढ़ते रहे, समय नहीं है उतना। अब हमारा एक ही एम होना चाहिए कि हमें क्लास ट्वेल्थ की एग्जाम में पास होना है और सीईटी के एग्जाम में फोड़ना है। तो पास होना है तो चलो अच्छे मार्क्स से पास होते हैं, है ना। यस, तो पीवाईक्यू पेपर्स के आपको झेरोक्स निकालने हैं पीसीएमबी के सारे के, उसको एनालाइज करना है प्रॉपर कि कहाँ पे सवाल बन रहे हैं, क्या नहीं, सारी चीजें। मतलब जैसे पेपर निकालो, एक पेपर 2022 का, 2023 का, 2024 का, ठीक है, और 2025 का जो आपका होगा, तो तीनों साल को पेपर देखो क्या कॉमन है, कौन से सवाल पूछ रहे हैं, कौन से नहीं पूछ रहे, कितने मार्क्स के लिए कितना सवाल आ रहा है, घुमा फिरा के सवाल आ रहे हैं क्या, सारी चीजों को आपको एनालाइज करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आपको आईएमपी चैप्टर्स देखो आप, ठीक है, क्योंकि अभी आपका पढ़ाई ज्यादा नहीं है तो आपको क्या करना है, आईएमपी चैप्टर्स, आईएमपी चैप्टर्स सबसे पहले मुझे कर लेने हैं। और आप कंफ्यूज मत होइए, अपना प्लान अगर आप हर दिन बदलोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। एक प्लान बनाइए, उसको ही स्टिक रहिए, प्लान चेंज मत करिए, है ना। तो फिर आपको क्या करना है, आईएमपी चैप्टर्स जो है वो फाइंड आउट करने है, उसको टारगेट करना है, ठीक है। अब कोई स्टूडेंट बोल रहे कि सर आईएमपी चैप्टर मैं शुरू करता हूँ तो वो समझ में नहीं आता, है ना, तो फिर आईएमपी टॉपिक्स भी आप कर सकते हो, ठीक है। आईएमपी चैप्टर्स और आईएमपी टॉपिक्स, आईएमपी टॉपिक्स कहाँ से लोगे आप, लास्ट थ्री इयर्स पेपर्स जो है वहां पे आपको आईएमपी टॉपिक्स मिल जाएंगे। अब देखो ये सारी चीजें आपको पता है, मेन चीज क्या करनी है पता है, नोट्स, सबसे इंपॉर्टेंट नोट्स बनाने। और यही हम नहीं करते, हम नोट्स ही नहीं बनाते, हम वीडियो लेक्चर देखते हैं, हम अपने क्लासेस में भी रहते हैं लेकिन नोट्स ही नहीं बनाते। जो सीखते हैं वो भूल जाते हैं, नोट्स बनाएंगे तो वहां पे वो संभल के रहता है वो डेटा, और उसको हम रीड करेंगे तो क्विक में रिवाइज हो जाता है सारी चीज, लेकिन हम नोट्स ही नहीं बनाते। तो सबसे बड़ी गलती आप यहाँ पे करते हो कि आप नोट्स नहीं बनाते। समझ में आ रहा है? हाँ सर। अब नोट्स कैसे बनाने हैं आपको, क्वेश्चन और आंसर के फॉर्मेट में नोट्स बनाने हैं। चलिए चलिए अगला अगला पॉइंट मैं आपको बताता हूँ। मेरा कंसेप्ट प्लान आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। यस, देखो अब आप किसी भी पेपर को अगर आप थोड़ा सा फाइंड आउट करो, एनालाइज करो थोड़े पेपर्स को पिछले साल के, तो उसमें ना कंसेप्ट बहुत जरूरी है, कंसेप्ट। और MHT CET exam में अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, किस एग्जाम में, MHT CET exam में, तो क्या जरूरी है आपको पता है, कंसेप्ट जरूरी है, तब जाके आप एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हो। तो board exam में भी कंसेप्ट बहुत जरूरी है, board exam में भी कंसेप्ट बहुत जरूरी है। और कंसेप्ट अगर आपको अच्छे से लिखते आया उसको, ठीक है, अगर सर्कुलर मोशन के बारे में अगर आपको पता है, उसको अगर अच्छे से थोड़ा स्टैंडर्ड लैंग्वेज में अगर आपने लिख दिया व्हाट इज सर्कुलर मोशन, तो काम बन रहा है कि नहीं बन रहा है, बन रहा है, मार्क्स आएंगे कि नहीं आएंगे, जरूर आएंगे। तो उस हिसाब से आपको काम करना है। कंसेप्ट बहुत जरूरी है। क्या मैं आपको एक टारगेट दे रहा हूं, क्या आप फिजिक्स के सौ कंसेप्ट कर सकते हो, केमिस्ट्री के सौ कंसेप्ट कर सकते हो, बायोलॉजी के सौ कंसेप्ट कर सकते हो, मैथमेटिक्स के सौ कंसेप्ट कर सकते हो?
सौ कंसेप्ट करना आसान है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। नब्बे दिन है अपने पास, ठीक है। हर दिन हम क्या करेंगे, एक सब्जेक्ट का एक कंसेप्ट करेंगे, ठीक है। जैसे कि आप सपोज कर लेंगे कि बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इसके चार कंसेप्ट आपको हर दिन करने हैं। चार कंसेप्ट करने हैं मतलब क्या करना है आपको, मैं आपको बता रहा हूँ, सिंपल चीज है। डेली आपको एक कंसेप्ट करना है और डेली एक कंसेप्ट जो है वो कैसे करना है वो भी बता रहा हूँ। सब्जेक्ट लिख ले रहा हूँ मैं यहाँ पे, फिजिक्स, दूसरा केमिस्ट्री, ठीक है, तीसरा बायोलॉजी और मैथमेटिक्स, है ना। कंसेप्ट कैसे करने मैं आपको बताता हूँ। कंसेप्ट सिंपल चीज़ है कि फिजिक्स में कोई एक क्वेश्चन ले लीजिए आप। सबसे पहले तो आपके पास जेरोक्स के पेजेस आपको ले लेने या फिर नोटबुक जो भी आपका रहेगा उसमें, है ना। यस, तो ऊपर ना हम डालेंगे फिजिक्स का सर्कुलर मोशन, सर्कुलर मोशन, ठीक है। और यहां से हम शुरू करेंगे आंसर। आंसर होगा आपका थ्योरेटिकल। सर्कुलर मोशन क्या है उसका एग्जाम्पल, उसकी डायग्राम और उसका एग्जाम्पल नीचे, सारी चीजें। और ये ना एकदम आसान भाषा में लिखना है, अपने खुद के लैंग्वेज में जो आपको समझ में आता हो, ऐसे कंसेप्ट आपको करने हैं। हर दिन पांच कंसेप्ट, पांच क्वेश्चन एंड आंसर आप करोगे। कितने? हर दिन पांच। हर दिन पांच भी नहीं सर, चार भी ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स, है ना, हर दिन एक एक हो सकता है आपसे, हो सकता है। तो अगले अगर नब्बे दिन तक, कितने, नब्बे दिन तक अगर आपने काम किया तो हर एक सब्जेक्ट के नब्बे कंसेप्ट आपके हो सकते हैं। नब्बे मतलब दस कंसेप्ट हम और एडिशनल कर देंगे बीच में संडे को, तो दस दस कंसेप्ट वहां पे बढ़ गए। तो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि आपके पास नोट्स होंगे और उसमें PCMB physics, chemistry, math, biology के सौ सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपने की होगी। सौ सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस, क्वेश्चन और उसके आंसर। और यही अगर आप रिवाइज अच्छे से करते हो, यही अगर आप अच्छे से एग्जाम में लिख पाते हो, प्रेजेंट कर पाते हो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is the paper writing. Paper आप कैसे लिखते हो, वहां पे आंसर्स को कैसे प्रेजेंट करते हो, और जो कंसेप्ट आप कर रहे हो ना, ये मैंने जो आपको बोला कि हर दिन एक कंसेप्ट सिर्फ करना है आपको, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी का। तो ये कंसेप्ट आप जब करते हो तो वो ध्यान में रखता है, जब आप खुद उसको लिखते हो तो और ज़्यादा समझ में आ जाता है और वही रिवीजन के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसे अगर आपने 100 पेजेस, 100 क्वेश्चन फिजिक्स के किए, 100 क्वेश्चन अगर बायो के किए, 100 मैथमेटिक्स के किए, ऐसा नहीं कि चार मार्क्स के क्वेश्चन करने, दो मार्क्स का भी चलेगा, एक मार्क का भी चलेगा। कभी कभी चार मार्क्स के क्वेश्चन कर लीजिए, चार मार्क की इसमें दो दो मार्क के क्वेश्चन आ जाएंगे। तो इस हिसाब से अगर आप पढ़ाई करते हो और ये कॉन्सेप्ट पे अगर फोकस करते हो तो याद रखिए कि आप जो है वो 70 से 80 के परसेंटेज में स्कोर करोगे, डेफिनेटली करोगे। अगर ये नहीं किया, अगर सिर्फ आईएमपी आईएमपी क्वेश्चंस करके गए तो उससे बात नहीं बनती, याद रखिए आईएमपी क्वेश्चन से बात नहीं बनती।
यहाँ पे जब आप कंसेप्ट करते हो ना तो कैसे भी सवाल आया तो आप उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। जब आप पढ़ते हो कि वहां पे पूछा है पॉलिनेशन, तो पॉलिनेशन में आपको याद आता है कि मैंने कंसेप्ट में कुछ तो पढ़ा था, पॉलिनेशन के दो टाइप होते हैं, सेल्फ पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन, उसमें ये होता है, उसमें होता है, चलो इसको इंग्लिश में लिख देता हूँ, ठीक है, हो जाएगा। लेकिन अगर आप सिर्फ रट्टा मार के और कुछ भी I am P I am P करके जाओगे तो वो नहीं होता है, ठीक है। तो मैं ये बोलना चाहूँगा मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करने के लिए अगर आप तैयार हो, ये वीडियो आपके लिए, ये चैनल आपके लिए, मैं आपकी ऑलवेज हेल्प करूंगा। मुझे कमेंट करके बताइए कि ये स्ट्रैटेजी आपको कैसी लगी और आज से आप क्या तैयार हो एग्जाम में अच्छा स्कोर करने के लिए। इस तरीके से ही मैं और अच्छे से अच्छे वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। मुझे आप बताइए क्या प्रॉब्लम है आपकी, डिस्क्रिप्शन में जाइए, चैट बॉक्स में जाइए, कमेंट करिए। इसी के साथ ही साथ और एक धमाकेदार नए वीडियो में मिलेंगे कल के लेक्चर में। तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.